इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Uma Ayurveda Nityanand Ras tablet एक आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है जो जोड़ों के विकारों, बवासीर, लिम्फेडेनाइटिस, एलिफेंटियासिस और अन्य स्थितियों से निपटने में मदद करता है। नित्यान और रास रक्त, वसायुक्त ऊतक, मांसपेशी ऊतक, हेलमिंथियासिस, बवासीर और अन्य विकारों में मदद करते हैं। ये डिम्बग्रंथि और गर्भाशय फाइब्रॉइड का भी प्रबंधन करता है। एलिफेंटियासिस और फाइब्रॉइड इस आयुर्वेदिक पूरक पर अच्छी प्रतिक्रिया देते हैं। यह वात और कफ दोषों को संतुलित करता है। ये टॉनिक के रूप में कार्य करता है और फाइब्रॉइड और गंडमाला के लिए आदर्श है। ये फाइलेरिया के खिलाफ कारगर है। आयुर्वेद उमा नित्यानंद रस एक पारंपरिक तैयारी है जो वात, पित्त और कफ का संतुलन बनाए रखती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। 1. ये फॉर्मुलेशन शरीर में सूजन और सूजन को कम करने में मदद करता है। 2. गोलियां शरीर में वात, पित्त और कफ दोषों को संतुलित करने में मदद करती हैं। 3. वे भूख बढ़ाने और पाचन स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद कर सकते हैं। 4. सामग्री एलिफेंटियासिस और फाइब्रॉइड में मदद कर सकती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।